So what's up guys, welcome to the channel, very very good morning. तो चलिए देखते हैं मार्केट में यहाँ पे क्या चल रहा है। दो चार मिनट उस पर लगाएंगे और बात करेंगे विटालिक ब्यूटेरिन का इथीरियम और Blockchain के बारे में या Blockchain के फ्यूचर के बारे में क्या कहना है, जिससे हम थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इथीरियम के लिए क्या क्या चीज़ें प्लान हैं, as well as of course उन्होंने सीधा सीधा इथीरियम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो भी बताया है। तो with that being said guys, पहले चलते हैं हम यहाँ पे इंडोनेशिया की तरफ। तो इंडोनेशिया में यहाँ पे लीगल टेंडर की बात हो रही थी, तो यहाँ पे उन्होंने बताया कि उनकी जो सीबीडीसी है उनको सिर्फ लीगल टेंडर जो है डिजिटली, डिजिटल लीगल टेंडर यहाँ पे बनाएंगे सीबीडीसी को, ना कि proper digital tender. That is one very interesting clarification to come from a government. दूसरा, एवलांच, यहाँ पे एवैक्स इकोसिस्टम में आप में से बहुत सारे लोग बहुत अच्छी तरह से इंटरेस्टेड हैं एंड काफ़ी ज़्यादा ऑलरेडी उनमें घुस चुके हैं। तो यहाँ पे बात अगर की जाए तो एवलांच जो है यहाँ पे अलीबाबा का क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विस जो है एशिया में यहाँ पे पावर करने वाला है, which is going to be very very interesting to see, क्योंकि ये Blockchain पावर्ड क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे काम करता है, कितना क्या स्पीड, क्या वो सर्विस जिनकी लोगों को आदत है जिस तरह की सर्विस की, क्या वो सर्विस यहाँ पे दे सकता है या नहीं दे सकता, पार्टली सेंट्रलाइज्ड होगा, पार्टली डिसेंट्रलाइज्ड होगा या कैसा होगा। That is a very very interesting thing to see. ये इंटीग्रेशन जो है यहाँ पे डेवलपर्स को अलाउ करेगी ताकि वो अपने आराम से ईजिली वैलिडेटर नोड्स को जो है वहाँ पे अलीबाबा के क्लाउड के इंफ्रास्ट्रक्चर पे यहाँ पे पुश कर सकें, which is going to be very interesting, very interesting also for for people जो एवलांच इकोसिस्टम के अंदर हैं एंड अपने वैलिडेटर नोड्स यहाँ पे ओपन करना चाहते हैं। सो, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हो रही हैं मार्केट में। धीरे धीरे जो है यहाँ पे अब डेवलपमेंट साइड से अपडेट्स आने स्टार्ट हुए हैं, स्कैम, फ्रॉड, ये सब चीज़ें से थोड़ी सी अभी चीज़ें कम हुई हैं। लेट्स होप कि ये कम रहे और डेवलपमेंट अपडेट्स ही हम लोगों को जो है यहाँ पे ज़्यादा मिलते रहें। अब इथीरियम पे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं बिटकॉइन की, एंड लाइक बटन भी आई होप आपने ऑलरेडी दबा दिया होगा दोस्तों। तो बात करते हैं यहाँ पे बिटकॉइन की। यहाँ पे मैंने आपके साथ कल एक ट्रेंड लाइन शेयर की थी और मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि यहाँ पे इसका रीटेस्ट सर्वाइव करना is going to be an important thing. अगर इसका रीटेस्ट बिटकॉइन यहाँ पे सर्वाइव नहीं करता है तो हम लोगों को नेगेटिव की तरफ डाउन पुश देखने को मिल सकता है। तो हुआ बेसिकली यही कि ये जो रीटेस्ट हुआ वो यहाँ पे बिटकॉइन जो है सर्वाइव नहीं कर पाया। वहाँ से हम ब्रेकडाउन किए नीचे 55 EMA पे सपोर्ट लेके एक बाउंस लिया है, but right now four hour period में 21 EMA जो है यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना बैठा है। अब ये कैंडल जो है इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से एक घंटे के बाद बंद होने वाली है। अगर ये एक घंटे में ये कैंडल यहाँ पे 21 EMA को नहीं तोड़ पाती, यानी कि वॉल्यूम ऐसा ही रहा और ये हम इसको नहीं तोड़ पाए, तो हम लोगों को शायद नीचे की तरफ थोड़ा सा ड्रॉडाउन देखने को मिल सकता है। एंड इवन इफ इसको अगर हम तोड़ भी लेते हैं 21 EMA को अब, तो इमीडिएटली ये trend line can become a short term resistance too. On the Ethereum front, जो मैंने आपके साथ शेयर की थी लाइन, वहां तक तो इथीरियम पहुंचा नहीं। 55 EMA पे यहाँ पे इथीरियम ने भी जो है यहाँ पे सपोर्ट लिया है एंड 55 और 21 के बीच में यहाँ पे जूझ रहा है। ऑन द मेन पॉइंटर आज की वीडियो का, जो है future of Ethereum and Vitalik का यहाँ पे क्या कहना है। सो, आप लोगों को पता ही होगा इथीरियम जो है प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पे ऑलरेडी आ चुका है। सो प्रूफ ऑफ स्टेक पे आने के बाद इथीरियम को बहुत सारी गालियाँ भी पड़ी हैं, इथीरियम को बहुत सारी तारीफ भी मिली है। गालियाँ पड़ी हैं अराउंड कि तुम सेंट्रलाइज हो रहे हो वगैरह वगैरह वगैरह, which is true for a lot of entities. जब वो नए किसी इकोसिस्टम में आते हैं तो it will take time for it to get decentralise. But यहाँ पर ब्यूटेरिन का क्या कहना है? सो ब्यूटेरिन का कहना है कि बहुत बार एक ओवर कैपिटलाइज्ड मॉन्स्टर जो unsustainable forms of yield farming पर रिलाई करता है, यानी कि जिसका क्या नाम है, जिसका दूसरा नाम है डीफाई, वो काफ़ी अर्ली स्टेजेस है of setting down into a stable medium जहाँ पे सिक्योरिटी बेटर हो सकती है और कुछ एप्लीकेशंस ही बच पाएंगे यहाँ पे या देखने को मिल सकते हैं हमको जो एक्चुअली वैल्यूएबल यहाँ पे होते हैं। फ्लैशी थिंग्स, जो फ्लैशी डीफाई थिंग्स हैं, जो फैंसी हाई इंटरेस्ट देते हैं, ये सब चीज़ों पे यहाँ पे आपको प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। नाउ तो बेसिकली उनका एक इशारा यही है कि इथीरियम के ऊपर ये वाली चीज़ें जो है सर्वाइव नहीं कर पाएंगी। इथीरियम के ऊपर वही सर्वाइव कर पाएगा जो एक्चुअल किसी ना किसी तरीके की एक यूटिलिटी यूजर्स को जो है यहाँ पे देता है। डाउस की अगर बात करें तो ब्यूटेरिन का कहना था कि डाओ बहुत सारे लोगों का होप यहाँ पे कैप्चर करते हैं, ड्रीम कैप्चर करते हैं। कैसे? एक डेमोक्रेटिक, एक डिसेंट्रलाइज्ड रेजिलियंट तरीका गवर्नेंस का यहाँ पे डाओ एनेबल करते हैं। पर और भी इंपॉर्टेंट और मेहनत वाले काम अभी करने बाकी हैं यहाँ पे, ताकि सेंसरशिप रेजिस्टेंस यहाँ पे आ सके और इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट ससेप्टेबिलिटी जो है उनकी बच सके। तो उन्होंने मेकर डाओ का एक एग्जांपल दिया था कि अगर कोई बंदा यहाँ पे या रादर मेकर के जो होल्डर्स हैं वहाँ पे अगर कोई बंदा आए, वो होल्डर से एम के आर खरीद ले, आधे आधा खरीद ले, तो वो यहाँ पे मैनिपुलेट कर सकता है प्राइस ओरेकल्स को और एक काफ़ी सारा कोलैटरल जो है खुद ही यहाँ पे चोरी कर सकते हैं। तो डाउज में बहुत सारा काम बाकी है। तो ये इशारा है यहाँ पे इथीरियम के ऊपर डाउज हम लोगों को किस तरीके के देखने को मिल सकते हैं या किस तरीके के डाउज को विटालिक ब्यूटेरिन की तरफ से थोड़ा सा पुश मिलेगा, वो यहाँ से हम लोगों को देखने को पता लग सकता है। ये पुराने स्टेटमेंट्स है, बट यहाँ से हमें पता लगता है कि उसकी थिंकिंग क्या है एंड यहाँ पे हम लोगों को इथीरियम के ऊपर क्या ज़्यादा पुश होता नज़र आने का चांस है। नाउ फिर उन्होंने बताया लूना के बारे में, बट उन्होंने बताया कि यहाँ पे लूना जैसे जो alt coin rather stable coins थे उनको तीस तीस बिलियन का मार्केट कैप मिला। बट अगर हम दूसरे स्टेबल कॉइन्स की बात करें जो रोबस्ट होने की और सिंपल तरीके से ग्रो करने की कोशिश करते हैं, वो सालों साल यहाँ पे इग्नोर कर दिए जाते हैं। पोस्ट मर्ज उन्होंने बताया है इथीरियम का जो एक अगला एंटिसिपेटेड अपडेट है जो कि 2023 के सेकेंड हाफ में यहाँ पे आएगा, जिसका नाम होगा शंघाई हार्ड फोर्क, जो यहाँ पे यूजर्स को एनेबल करेगा अपना स्टेक ईथर निकालने का। अब ये स्टेक ईथर निकालने के टाइम पे क्या हम लोगों को एक इन्फ्लक्स ऑफ सप्लाई देखने को मिलेगा या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि यहाँ पे ऐसी बात हो सकती है कि अगर मार्केट का सिचुएशन थोड़ा सा अच्छा हुआ एंड इथीरियम में लोगों का कॉन्फिडेंस हाई हुआ तो शायद हम लोगों को उतना सेलिंग प्रेशर देखने को ना मिले। बट याद रहे ये लोग वो हैं जो बहुत टाइम से अपना इथीरियम लॉक करके बैठे हैं, तो there is going to be some selling pressure, but उसको आने में बहुत टाइम है। अभी अपन बात कर रहे हैं सेकेंड हाफ ऑफ 2023 की।
अनदर थिंग उन्होंने यहाँ पे बोला है कि जो भी प्रोजेक्ट्स आपको शॉर्ट टर्म प्रॉफिट का एक ईजी रास्ता दिखा रहे हैं, आपको बता रहे हैं ये रिटर्न मिलेगा, वो मिलेगा, ऐसा वैसा, वो आपके साथ यहाँ पे ऑलरेडी जो है आपको एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली वो चीज़ें सर्वाइव करेंगी जो आपके लिए अच्छी हैं और शायद आपको शॉर्ट टर्म प्रॉफिट ना दें, but as a project, as a product एक अच्छा प्रॉब्लम, एक बड़ा प्रॉब्लम, एक इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम आपके लिए जो है सॉल्व कर रही हैं। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग व्यू पॉइंट है। मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि आप यूट्यूबर्स को पूछने के बजाय कि इथीरियम का क्या होगा, इसका क्या होगा, आप विटालिक ब्यूटेरिन, चार्ल्स हॉस्किंसन, इन जैसे लोगों के वीडियोस एंड ब्लॉग्स आप ज़रूर पढ़ें। विटालिक जो है विटालिक डॉट सी ए पे बहुत सारे व्लॉग्स लिखते, व्लॉग कह रहा हूँ, ब्लॉग्स लिखते हैं, जिसमें वो बहुत सारी अपनी थिंकिंग, इंडस्ट्री में क्या हो सकता है, क्या बेटर हो सकता है, क्या बेटर नहीं हो सकता, क्या गड़बड़ हुई, क्या गड़बड़ नहीं हुई, ये सारी चीज़ें जो हैं हम लोगों के साथ अपने ब्लॉग में शेयर करते हैं, जो आपको यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। सो दैट्स इट गाइज, ये था आज का क्विक अपडेट वीडियो। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। एज ऑलवेज अगर ऐसा है तो लाइक बटन जरूर दबाएं एंड चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलें। This is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।